Hi guys, welcome back to my channel. Guys, मेरी इस सीरीज में मैं आप लोगों को step by step easy method के थ्रू ms paint करना सिखा रही हूँ। मगर क्लास स्टार्ट होने से पहले प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं आप मेरी वीडियो सबसे पहले देखें तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे ABACUS का कोर्स करके बड़े-बड़े नंबरों का कैलकुलेशन माइंड में ही विद इन सेकेंड्स कर पाए तो हमारे इंस्टीट्यूट एवा एकेडमी में फ्री डेमो क्लास जरूर बुक कर लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कोडिंग क्लासेस करके बचपन में ही गेम डेवलपर बने तो इंट्रोडक्टरी क्लास जरूर बुक कर लीजिएगा। फोन नंबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम एडिट कलर्स यूज़ करके कलर्स का शेड हम चेंज कर सकते हैं और आज हम एक ब्यूटीफुल सी सीनरी भी बनाने वाले हैं। तो चलिए अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके फ्रेंड्स, आज मैं दिखाने वाली हूँ सबसे पहले कि हम कलर कैसे चेंज करते हैं। ठीक है, उसके लिए मैं डिफरेंट लाइन बना रही हूँ ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर सकें कि किस तरीके से शेड्स चेंज होते हैं। ठीक है, इसके लिए मैंने एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाया है और उसमें डिफरेंट लाइंस बनाई हैं सेपरेट करने के लिए कलर शेड्स। फ्रेंड्स, ये आप ध्यान रखिएगा जब भी आप कोई भी लाइन बनाते हैं कि आपका लाइन लास्ट पॉइंट से टच ज़रूर हो, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो जब आप फिल कलर करते हैं तो वो सारे ड्राइंग में ही कलर हो जाता है, वो सेपरेटली उस पार्ट पे कलर नहीं होता। ठीक है, तो अब हम एडिट कलर से हम शेड चेंज करेंगे। तो हम सबसे पहले रेड लेते हैं। ठीक है, रेड मैंने लिया, फिल कलर के ऑप्शन को यूज करके मैंने एक पार्ट इसका कलर किया। अब मैं चाहती हूँ कि रेड का डिफरेंट शेड मिले मुझे, तो मैं एडिट कलर्स में जाऊंगी। उसके बाद मुझे यहाँ पे क्लिक करना है जो मुझे शेड चाहिए। अगर मुझे रेड से और लाइट चाहिए तो मैं हल्का सा लाइट पे क्लिक करूंगी। ठीक है, उसके बाद ओके में क्लिक करना है। अब आप देखिए कलर चेंज हो गया, डार्क रेड उससे हल्का सा लाइट। अब मुझे और लाइट भी करना है तो मैं और ऊपर थोड़ा सा क्लिक करूंगी। ठीक है, फिर ओके बटन पे क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं कलर में चेंज आ गया है। इससे भी लाइट चाहिए, फिर एडिट कलर पे जाइए, फिर दूसरा शेड चूज कीजिए, फिर ओके पे क्लिक कीजिए।
इस तरीके से हम शेड चेंज कर सकते हैं। अब मैं किसी और कलर का दिखाती हूँ, ब्लू का दिखाती हूँ आपको। ठीक है, ये हमारा ब्लू है। अगर मुझे इसका डिफरेंट शेड चाहिए, एडिट कलर में जाएंगे, जो भी हमें चाहिए। अगर हमें डार्क चाहिए तो हमें डाउन में क्लिक करना होगा, लाइट चाहिए तो हमें ऊपर क्लिक करना होगा। ठीक है, तो मैंने डार्क चूज किया है, फिर मैंने ओके बटन दबाया। अब आप देख सकते हैं कि कलर चेंज हो गया है। और डिफरेंट कलर अगर मुझे चाहिए सेम ब्लू का, अगर मुझे लाइट चाहिए तो मैंने लाइट में क्लिक किया, फिर ओके बटन दबाया, शेड चेंज हो गया। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम कलर चेंज कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर ले सकते हैं। आप ये नहीं सोचिएगा कि जो इतने कलर्स हमारे पैलेट में हैं बस उतने ही कलर हमारे पास है, नहीं, हम हर कलर का डिफरेंट डिफरेंट शेड चूज कर सकते हैं। लाइक अगर मुझे पिंक कलर का शेड चाहिए या येलो कलर का शेड चाहिए तो मैंने येलो में पहले क्लिक किया, फिर मैं एडिट कलर्स में जाऊंगी, फिर येलो का जितना भी शेड है, अगर मैं नीचे जाऊंगी तो मुझे येलो का डार्क शेड मिलेगा और जैसे जैसे ऊपर जाऊंगी मुझे लाइट शेड मिलता जाएगा। तो बस मुझे जो भी शेड चाहिए उसे सिलेक्ट करना है और ओके बटन प्रेस करना है, तो वो कलर हमारा आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हमने एडिट कलर ऑप्शन सीख लिया है। तो अब हम बनाने वाले हैं सीनरी। तो मुझे ये चाहिए नहीं चाहिए, मुझे ये सेव नहीं करना है, मुझे न्यू पेज चाहिए सीनरी बनाने के लिए। तो मैं फाइल में जाऊंगी, न्यू में क्लिक करूंगी। अब एक पॉपअप बॉक्स आया है, do you want to save changes to untitled. ये जो मैंने ड्राइंग बनाई है इसे मैं सेव करना चाहती हूँ या नहीं करना चाहती, तो मैं नहीं करना चाहती, इसलिए मैंने डोंट सेव में क्लिक किया है। अगर आपने कोई ड्राइंग बनाई है और आपका इस तरह का पॉपअप बॉक्स आता है तो आप सेव ज़रूर कीजिएगा अगर आप उसे सेव करना चाहते हैं तो। ओके फ्रेंड्स, अब हमारा न्यू पेज आ गया है, अब हम ड्राइंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज हम सीनरी बनाने वाले हैं, उसके लिए सबसे पहले मैं एक बॉर्डर बनाऊंगी। बॉर्डर बनाने के लिए आपको रेक्टेंगल में क्लिक करना है, उसके बाद जहां से आपको स्टार्ट करना है वहां पे लेफ्ट बटन क्लिक करके प्रेस करके रखना है, होल्ड करके रखना है और स्ट्रेच करना है। और जब आपका साइज मिल गया है तो आप कहीं पे भी क्लिक कर लीजिए शेप के बाहर। सी, अगर मैं शेप के अंदर क्लिक करती हूँ तो ये एज इट इज रहेगा, मुझे शेप के बाहर क्लिक करना होगा, तभी ये हमारा शेप फाइनल हो जाता है। ठीक है, अब मैं लाइन का ऑप्शन चूज करूंगी, लाइन को क्लिक कीजिए, फिर यहाँ से आप प्रेस कीजिए लेफ्ट हैंड बटन को और होल्ड करके रखिए और यहाँ एंड पॉइंट तक जाके फिर रिलीज कीजिए। उसके बाद में ये ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर मैं फिल करने वाली हूँ। ओके फ्रेंड्स, अब मैं कलर फिल करूंगी, तो मैंने फिल कलर ऑप्शन चूज किया, फिर मैंने ऑरेंज कलर चूज किया। ऑरेंज कलर को मैं यहाँ पे फिल करूंगी और यहाँ पे फिल करूंगी। ओके, अब मुझे ऑरेंज का ये शेड पसंद नहीं आ रहा है, तो अब मैं एडिट कलर में जाती हूँ और ऑरेंज का डिफरेंट शेड चूज करती हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो अब मैंने चूज कर लिया है, तो मैं ओके बटन दबाऊंगी। अब मैं जब कलर करूंगी तो ऑरेंज का मुझे डिफरेंट शेड मिलेगा। अब मैं ट्री बनाने वाली हूँ, उसके लिए फ्रेंड्स आप पेंसिल सिलेक्ट कीजिए, पेंसिल में डबल क्लिक, सिंगल क्लिक कीजिए तो पेंसिल सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको साइज में जाना है और थिकनेस बढ़ानी है। मैं लास्ट ऑप्शन चूज करने वाली हूँ, इसे क्लिक करेंगे, हमारी पेंसिल की थिकनेस बढ़ जाएगी। अब हमें यहाँ माउंटेन बनाना है। लेफ्ट बटन को प्रेस करेंगे फ्रेंड्स। ओके, सी अब ऑरेंज ये दिख क्यों नहीं रहा है, मैं कुछ भी ड्राइंग कर रही हूँ तो, क्योंकि ये ऑरेंज कलर ही है, पेंसिल का कलर ऑरेंज है तो ऑरेंज पे ऑरेंज दिखाई नहीं देगा। तो हमें कलर चेंज करना है, ये आप मत भूल जाइएगा, ठीक है। मैं ब्लैक कलर चाहती हूँ पेंसिल का, तो पहले मैं ब्लैक सिलेक्ट करूंगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्लैक सिलेक्ट हो चुका है। अब हम पेंसिल से जो कुछ भी ड्रॉ करेंगे वो हमें दिखाई देगा, विजिबल होगा। तो आप किसी भी तरीके से माउंटेन बनाइए और ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स कि थोड़ा सा कर्व्स आता जाए, क्योंकि ओरिजिनल फिर वो इसी तरीके से लगता है, ठीक है। इस तरीके से आप माउंटेन बनाएंगे। अब मेरा माउंटेन बन चुका है, तो अब मैं फिल कलर करूंगी इसमें ब्लैक, क्योंकि हम नाइट का सीन बनाने वाले हैं फ्रेंड्स, तो ब्लैक कलर का मैं माउंटेन कलर करूंगी। अब मुझे नीचे भी चाहिए कि नीचे भी कुछ पहाड़ की तरह का शो करे, तो मैं दोबारा पेंसिल सिलेक्ट कर रही हूँ। अब सेम उसी तरीके से यहाँ पे आपको माउंटेन बनाना है। अब इसमें भी आपको फिल कलर करना है, ब्लैक कलर ही करना है, तो ब्लैक कलर फिल कलर को सिलेक्ट कीजिए। ब्लैक ऑलरेडी सिलेक्टेड है, इसलिए हमें बार-बार सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं, जस्ट हम शेप में जाएंगे, सिंगल क्लिक करेंगे, हमारा ब्लैक कलर हो जाएगा। अब मुझे सन बनाना है। सन के लिए मैं सर्कल लूंगी। ओके, सर्कल का कलर मुझे येलो चाहिए, तो मैंने येलो में क्लिक किया। अब यहाँ मैंने सर्कल ड्रॉ किया। मेरा साइज परफेक्ट हो गया है, लेकिन मुझे ये थोड़ा सा नीचे चाहिए। तो जब तक आपने बाहर क्लिक नहीं किया है सिंगल क्लिक, तब तक आप शेप को मूव कर सकते हैं। तो मैं परफेक्ट पोजीशन में ले आऊंगी। उसके बाद शेप के बाहर जाके सिंगल क्लिक करना है। अब ये शेप सेट हो गया है, अब इसे आप मूव नहीं कर सकते। अब मुझे इसके अंदर येलो कलर फिल करना है, तो मैंने फिल कलर ऑप्शन को क्लिक किया। कलर येलो ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो मुझे इसे वापस से सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं, बस मुझे अंदर जाना है शेप के और सिंगल क्लिक करना है। हमारा सन बन चुका है। अब ये सन की जो लाइट है वो नीचे मैं चाहती हूँ कि आए। अगेन मैं पेंसिल सिलेक्ट करूंगी, पेंसिल का कलर मुझे येलो ही चाहिए फ्रेंड्स, तो अगेन अभी मैं कलर डिफरेंट चूज नहीं कर रही हूँ। और बस चाहे तो आप ब्रश भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, ब्रश का भी ऑप्शन है, पेंसिल से यूज करके देखते हैं। अगर पेंसिल का आपको पसंद नहीं आए तो आप ब्रश भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे कि इसमें लाइट आ रही हो, इस तरीके से आपको करना है पेंसिल से, पेंसिल से या ब्रश से, आपके पास दोनों ऑप्शन है। अब हम ट्री बनाएंगे। ट्री भी हम ब्लैक कलर से बनाएंगे फ्रेंड्स, इसलिए पेंसिल का ऑप्शन मैंने यही रखा है। और अब मैं कलर ब्लैक ले रही हूँ, तो ब्लैक को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको जहां पे भी ट्री बनाना है, लेफ्ट हैंड बटन को प्रेस करके आप जैसी भी ड्राइंग बनाएंगे वो बनती जाएगी। लेकिन जब आपको यहाँ से दूसरी जगह जाना है तो आपको रिलीज करना पड़ेगा बटन, उसके बाद ही आप दूसरी जगह जाके वापस से लेफ्ट बटन को प्रेस कीजिए और फिर ड्राइंग वापस अपनी स्टार्ट कीजिए। मैंने लेफ्ट हैंड बटन को प्रेस किया हुआ है फ्रेंड्स, और मैंने जिस त-, मैं जिस तरीके से भी अपना माउस पॉइंटर हिला रही हूँ, मूव कर रही हूँ, उस तरीके से ये ड्राइंग बनती जा रही है। तो आपको भी इसी तरीके से बनाना है। आप कोई भी ट्री का शेप ले सकते हैं। आपको फ्रेंड्स बस लेफ्ट बटन को प्रेस करके माउस पॉइंटर को मूव करना है। जिस तरीके से भी आप मूव करेंगे उस तरीके से वो ड्राइंग होती चली जाएगी। बहुत इजी है फ्रेंड्स, अगर आप ट्राई करें। और इसके बाद भी मैं बहुत सारे और डिफरेंट डिफरेंट ड्राइंग्स लेके आने वाली हूँ। मैं इजी से टफ की तरफ जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो अगर आपको ये आपने नहीं किया, अगर आप हर क्लास को देख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो I am sure कि आप बाकी जो बाद में मैं बताने वाली हूँ वो भी सारे ड्राइंग्स आप इजीली बना पाएंगे। तो सारे क्लासेस ज़रूर देखिए और प्रैक्टिस कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे मैं जा कर के लेफ्ट बटन को प्रेस करके मूव कर रही हूँ, तो यहाँ पे भी मैं ट्री बनाने वाली हूँ। नेक्स्ट क्लास में हम ब्रश का ऑप्शन भी यूज़ करेंगे। तो मैंने लेफ्ट हैंड बटन को प्रेस किया हुआ है और होल्ड करके रखा है और मैं माउस को मूव कर रही हूँ, और जैसे जैसे मैं माउस को मूव कर रही हूँ वैसे वैसे ये ड्राइंग बन रही है। तो इस तरीके से आप और भी ट्रीज बना सकते हैं। इस तरीके से आप और भी ट्रीज बना सकते हैं, इसको और डेकोरेटिव बना सकते हैं। तो अब मैंने ये सीनरी बना ली है, ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो अब मैं इसे सेव करने वाली हूँ। सेव करने के लिए हम फाइल ऑप्शन में क्लिक करेंगे, सेव ऑप्शन में क्लिक करेंगे। मुझे ये ड्राइंग डेस्कटॉप पे चाहिए तो मैंने डबल क्लिक किया है डेस्कटॉप पे। अब मैं यहाँ पे जो भी नाम लिखूंगी वो नेम से ये सीनरी सेव हो जाएगी। तो मैं लिखूंगी paint painting 1। उसके बाद आप सेव में क्लिक कीजिए। उसके बाद आप क्लोज बटन में जाके ms paint को क्लोज कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब आप देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप में ये paint 1 के नाम से सेव हो चुका है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत सारे और डिफरेंट डिफरेंट ड्राइंग्स लेके आने वाली हूँ, इससे भी टफ और ब्यूटीफुल। तो मेरे सारे सीरीज़ देखते रहिएगा, क्लासेस सारे अटेंड कीजिएगा और प्रैक्टिस भी कीजिएगा फ्रेंड्स। और आपको वीडियो सच में अगर बेनिफिशियल लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay tune, bye bye, see you in the next class.